नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है अपने इस YouTube channel exam study SP में। दोस्तों, आज हम फिर से देखने वाले हैं साइंस के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप चाहे रेलवे के किसी भी विभाग की तैयारी कर रहे होंगे, आपको ऐसे प्रश्न जो है जरूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि दोस्तों ऐसे प्रश्न जो है हमेशा एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो दोस्तों, आप इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल के बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा अपलोड किए गए हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए दोस्तों, हम देर न करते हुए सीधे प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है, मेंडलीफ की आवर्त सारणी की मुख्य सीमा क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा, यानी कि आवर्त सारणी में हाइड्रोजन को कोई निश्चित स्थान नहीं दिया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है इसमें हाइड्रोजन को कोई एक निश्चित स्थान नहीं दिया गया था, है ना। दोस्तों, यहाँ पर मेंडलीफ की आवर्त सारणी की बात करें तो इसमें जो है तत्वों के बढ़ते परमाणु द्रव्यमान क्रम में तत्वों का एक सारणीबद्ध संगठन है जो कि तत्वों के व्यवहार में समानता और प्रतिरूप को दर्शाता है। और दोस्तों, इसमें जो है समान गुणों वाले तत्वों को एक दूसरे के निकट रखा जाता है और एक ही क्षैतिज पंक्ति में समान गुणों वाले तत्व होते हैं ना। दोस्तों, ये काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगला प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस में कैल्शियम सल्फेट की कितनी इकाइयाँ जो है पानी के अणु को साझा करती है? ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा, यानी कि कैल्शियम सल्फेट की दो सूत्र इकाइयाँ जो है पानी के एक अणु को साझा करती है। ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा। दोस्तों, इसमें हम प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात करें तो इसका रासायनिक नाम जो होता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट है, क्योंकि दोस्तों यह जो है पानी का आधा अणु कैल्शियम सल्फेट से जुड़ा होता है ना। और इसमें हम रासायनिक सूत्र की बात करें तो इसका रासायनिक सूत्र होता है C A S O four into half H two O. और दोस्तों, प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है इसको बनाने में जिप्सम का उपयोग किया जाता है, जिसका रासायनिक नाम जो है कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट है, जिसका रासायनिक सूत्र जो है C A S O four into two H two O है। अगला प्रश्न है, वर्मी कंपोस्टिंग में किसका उपयोग किया जाता है? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि earth worm. Option number D इसका सही हो जाएगा, यानी कि वर्मी कंपोस्टिंग में किसका उपयोग किया जाता है तो अर्थवॉर्म का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, किण्वन की प्रक्रिया में किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ईस्ट। ईस्ट इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि किण्वन की प्रक्रिया में ईस्ट का उपयोग किया जाता है ना। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा।
दोस्तों यहाँ पर हम किण्वन की बात करें तो किण्वन जो है ऑक्सीजन अणुओं की सहायता के बिना कार्बोहाइड्रेट अणुओं को तोड़ने की एक क्रिया है ना। और हम बात करें पैरामीशियम की, तो पैरामीशियम जो है इसे पैरामोशियम भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पैरामोशियम भी कहा जाता है, जो कि सिलिएटेड एक कोशिकीय प्रोटोजोआ की एक प्रजाति है, है ना। और उनके पूरे शरीर में हजारों सिलिया की उपस्थिति का होना एक विशिष्ट विशेषता है। वहीं दोस्तों हम बात करें यूग्लिना की, तो इसे जो है एक प्रकार से यूग्लिनॉइड भी कहा जाता है। और ऐसे जीव जो हैं लचीले शरीर वाले एकल कोशिका वाले जीव हैं। और इसमें दोस्तों प्लास्टिड होते हैं। क्या होते हैं? प्लास्टिड होते हैं। और दिन के दौरान प्रकाश संश्लेषण करते हैं और रात में क्या होता है कि घूमने और भोजन की तलाश करने के लिए अपने फ्लैगेलम का उपयोग करता है ना। और दोस्तों यहाँ अमीबा की बात करें तो अमीबा जो है यह एक, एक कोशिकीय जीव है जो अपना आकार बदलने में सक्षम होता है ना। और ये जो है आमतौर पर कहाँ कहाँ पाया जाता है तो धीमी धाराओं वाले तालाबों, झीलों और नदियों में पाए जाते हैं। इसे याद रखिएगा। दोस्तों मैं जितने भी पॉइंट यहाँ पर नोट आपको करवाया हूँ सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं ना, इसलिए आप इसे जरूर याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा ऊतक है जो कि ऊतक को सुधारने में मदद करता है? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि एरियोलर ऊतक, ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। यानी कि एरियोलर ऊतक जो है यह ऊतक को सुधारने में मदद करता है ना, ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम एरियोलर ऊतक की बात करें तो यह जो है मानव शरीर में पाए जाने वाला एक प्रकार का ऊतक है जो कि विभिन्न अंगों को जोड़ता है और इन्हें घेरता भी है ना। और दोस्तों ये कोशिकाओं को पोषण भी देता है, इसे भी याद रखिएगा। इसके अलावा जो है यह अंगों को बाहरी ताकतों से बचाने के लिए एक कुशन के रूप में कार्य करता है। दोस्तों यहाँ पर एरियोलर ऊतक जो है यह कोलेजन फाइबर से भरा होता है। किससे भरा होता है? तो कोलेजन फाइबर से भरा होता है, जो इसे मजबूत और कठोर बनाता है ना। और यह जो है एपिडर्मिस के नीचे अच्छी तरह से रहता है। दोस्तों यहाँ पर प्रश्न बनता है कि एपिडर्मिस के नीचे जो होता है वो कौन सा ऊतक होता है? तो यह जो होता है एरियोलर ऊतक होता है। और यह जो है त्वचा के लचीलेपन और लोच को बनाए रखने के लिए आवश्यक होता है ना। दोस्तों यह जो है ऊतक में मास्ट कोशिकाएं होती है। इसमें इसमें क्या होता है तो मास्ट कोशिकाएं होती है जो कि संक्रमण को दूर रखने में मदद करती है ना। दोस्तों यहाँ हम बात करें टेंडन की, टेंडन जो है यह एक रेशेदार ऊतक का तंग घना बैंड है जो कि मांसपेशियों को हड्डी से जोड़ता है। दोस्तों अगर आप रेलवे का एग्जाम दे चुके होंगे तो आपको पता होगा कि यह प्रश्न काफ़ी पूछा गया है ना, टेंडन और लिगामेंट के बारे में। अगला भाई लिगामेंट, लिगामेंट जो है यह एक रेशेदार संयोजी ऊतक है जो कि एक हड्डी को दूसरी हड्डी से जोड़ता है। अगला प्रश्न है, एक कुंडली में प्रेरित धारा और चुंबकीय प्रवाह में परिवर्तन को जोड़ने वाली परिघटना क्या कहलाती है? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सीमेंट के निर्माण में निम्नलिखित रासायनिक यौगिकों में से किसका उपयोग किया जाता है?
सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि calcium oxide, option number D इसका सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम कैल्शियम ऑक्साइड की बात करें तो इसे लाइम भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लाइम भी कहते हैं। और यह जो है पानी में घुलनशील होता है और यह कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का उत्पादन भी करता है ना, जो कि सीमेंट के उत्पादन में सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कीटभक्षी पादप है? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि पिचर। पिचर जो है यह कैसा पौधा है? तो यह कीटभक्षी पादप है ना, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम कीटभक्षी पादप की बात करें तो यह जो है अन्य जीवित वस्तुओं का उपभोग करता है यानी कि खाता है, है ना। जैसे कि पिचर प्लांट हो गया, कोबरा लिली हो गया और वीनस फ्लाई ट्रैप, ये जो है क्या है, ये मांसाहारी पौधों के अंतर्गत आते हैं, है ना, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, मानव में लिंग गुणसूत्र के कितने युग्म उपस्थित होते हैं? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि एक युग्म, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हम गुणसूत्र की बात करें तो कुल जो है छियालीस गुणसूत्र एक मानव बनाते हैं ना, जिसमें कि एक्स एक्स और एक्स वाई गुणसूत्रों की एक जोड़ी और गिने हुए ऑटोसोम के बाईस जोड़े शामिल होते हैं। पुरुषों और महिलाओं में लिंग गुणसूत्रों की बात करें तो टोटल कितनी संख्या होती है? तो तेईस होती है ना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित समाधानों में से कौन से प्रकाश बिखेरते बिखेर सकते हैं? ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा यानी कोलाइडल घोल। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा यानी कोलाइडल घोल जो है यह प्रकाश को बिखेर सकता है ना। अगला प्रश्न है, मटर के पौधे के साथ मेंडल के प्रयोगों के अनुसार लंबाई को छोटी होने की तुलना में एक प्रमुख लक्षण कहा गया, क्यों? ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। एक पौधे की लंबाई इस बात की परवाह किए बिना काफ़ी लंबी थी कि उसमें एक जीन या दो जीन थे, है ना, एक जीन या फिर दो जीन थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फ्रेडरिक ओहलर द्वारा यूरिया की तैयारी के लिए निम्नलिखित में से किस यौगिक का उपयोग किया जाता किया गया था? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी कि ammonium cyanide, option number A इसका सही हो जाएगा। यानी कि फ्रेडरिक ओहलर द्वारा यूरिया की तैयारी के लिए किस यौगिक का उपयोग किया गया था? तो अमोनियम साइनाइड का, है ना, ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जब एक गोल हरे बीज वाले पौधे को एक झुर्रीदार पीले बीज वाले मटर के पौधे के साथ संकीर्णित किया जाता है तो एफ वन पीढ़ी का परिणाम क्या होता है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा, यानी कि गोल और पीले बीज होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा, है ना। अगला प्रश्न है, किसी चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में एक धारावाही चालक पर कार्यरत बल की दिशा किस पर निर्भर करती है? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चुंबकीय क्षेत्र और धारा दोनों की दिशा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। यानी कि किसी चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में एक धारावाही चालक जो होता है इस पर कार्यरत बल की दिशा जो है किस पर निर्भर करती है? तो चुंबकीय क्षेत्र और धारा दोनों की दिशा पर, है ना। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक परावर्तित किरण उसी पथ का अनुसरण करेगी लेकिन विपरीत दिशा में जब वह ध्रुव और खाली स्थान होकर गुजरती है। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि फोकल लेन, फोकल प्लेन के लंबवत। ऑप्शन नंबर डी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों मेरे सारे प्रश्न खत्म हो चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।